इंतिजार करना पड़ा आपको सोरी लेकिन बारिश का मोसम था वीडियो बनाने में थोड़े परिशानी हुई लेकिन जो वादा किया है वो पूरा करना बहुत ज़्यादा जरूरी है मैं अपनी इस वीडियो में कुछ खास बाते बताने वाला हूँ जो चेंज हुए है एक हमारा एज लिमिट का हुआ है और एक चेंज हमारा हुआ है निगेटिव मार्किंग का इस दोनों चेंज हर केंडिडेट के लिए बराबर महत्व रखते हैं इसकी पोजिटिविटी और निगेटिविटी दोनों के लिए बराबर है लेकिन मैं कहूंगा जो एज लिमिट का एक जनवरी 2023 रखती उससे पहले के लेती लेकिन इस बार इसा नहीं हुआ तो यह अच्छी खबर आपके लिए दूसरा निगेटिव मार्किंग जिसे आप बुरा समझ रहे होंगे लेकिन यह चीज एस यूती हैं कि यह हर केंडिडेट को अफेक्ट करती हैं किसी क्या हो कि हमें सफलता मिली जाए तो ओनलाइन डेट सब जानती है तो चोटी सी बात है दो आठ दोजार 2023 को शुरू हो चुका है और इसके बाद अब टेईस आठ दोजार 2023 लास्ट है मैं कहूंगा बहुत जल्दी ना करें और मैं कहूं लास्ट ताइम का इंतिदान ना करे मैं राय दूँगा आपको पांच से और बीस के बीच में आप उनलाइन करा लें क्योंकि कुछ गल्तियां जो इन से होंगी वो आपको पता चल जाएंगी आप उसको सुधार सकते हैं जादर जल्बादिस सही नहीं जादर डिले मत करना है यह हमारी स्टाइटिंग डेट है और यह खतम हो जाएगी इसके बाद आगे बढ़ते हैं एज लिमिट यह बच्चे बड़ा कन्फ्यूज रहते हैं सर में फोर्म भर सकता हूं नहीं बर सकता हूं तो इससे अच्छी टेबिल आपके लिए नहीं होगी आप अपनी हाई स्कूल की मार्क शीट निकालें और प इसके नीचे को फिर 3, 4, 5, 8, 96 और 1, 8, 2005 इसके बीच में अगर आपकी एज या बर्थडे पड़ता है अगर इसके बीच में आपका जन्म हुआ हो तो आप एलिजिबल हैं आप S.S.C. सेनोग्राफर का एक्जाम दे सकते हैं लेकिन अगर आपकी उम्र इससे पीछे को जा ही है यानि कि 2, 8, 1996 ना हो करके 1, 8, 1996 हो 31, 7, 1996 हो और पीछे को चले जाओ आप यहां से तो फिर आप ये फॉर्म नहीं भर पाएंगे आपके लिए एलिजिबलिटी नहीं है इसलिए रेड मारकर से लिखा गया है क्योंकि आपके लिए खत्रा है आप नहीं कर पाएंगे इसस आगे नहीं जाना चाहिए आपको आप 1, 8, 2005 से पीछे पेदा हुए हो लेकिन अगर आप इससे आगे चलेगा है 2, 8, 2005, 3, 8, 2005 तो फिर आप रहने दें आपका नहीं हो पाएगा अब बात आती है ग्रेट C के लिए तो इसमें जो लिमिट है वो पहले वाली है सेम 18 साल के लि इसके नीचे इलिजबिल रहेंगे इसमें एक चीज़ देखने की यह है कि यहां 18, 2005 है लेकिन यहां 96 और 93 का फरक है क्योंकि इसमें 30 साल तक छूट दी गई है सभी केंडिडेट्स को जनरल वगेरा सबको लेकिन इसमें 27 साल होती है तो इसलिए आपको दिख रहा होगा यह यहां 96 और यहां 93 एक 8 1993 वाले इसमें फॉर्म अपलाई नहीं कर पाएंगे यहां एक चीज़ और में बता दूँ आपको कि जो SC और SP वाले हैं वो दोनों में 5-5 साल एड़ करके और अपने फॉर्म ऑनलाइन कर सकते हैं उनके लिए रिलेक्सेशन है एज का ऐसे ही 3 साल का O BC के लिए है यह जनरल केटिगरी के लिए था फिर दोहरादू में 2-8-1993, 3-8-1993, 4-8-1993 है तो आप फॉर्म अपलाई करेंगे तो आपको जो फॉर्म भरेंगे आप उसमें ऑप्शन आते हैं कि ग्रेट D के लिए या ग्रेट C के लिए या बहुत तो आप बहुत नहीं कर पॉस्ट वाके में 1114 हैं, ग्रेट C की 93 हैं, यहां क्या परिशानी हो रही है आपको, यहां इतने जाद है आपके अंदर उदासी क्यों हैं, क्यों आप निराशो इस चीज के लिए, क्या आप पिछली वाली पॉस्ट को देख रहा हो, जो 49 के करीब आई थी, ठीक है फिर आ मतलब नहीं होता है, और पता कितनी पॉस्ट असा मतलब नहीं होता हूने, आप यह हटा दीजिए, वो अब भी जोब लेके जाएंगे, जिनकी जिद है, 111 वेकेंसी टोटाल अगर बीमाद हैं, तब भी जोब लगीगी उनकी, यहां दो आप इसे हटा दो, तीन सिर्फ ग् एक तो मेरी है, मैं लेकर के ही जाऊँगा, बस यही स्टेटजी हो और कुछ स्टेटजी नहीं है, जो सॉलिड स्टेटजी है, वो यही है, या मुझे तो एक जोब चाहिए, होंगे दुनिया में कितने लोग, मुझ जैसा कोई नहीं है, मेरी तैयारी तो ऐसी है कि मैं जाना 200-200, 300-300 questions English के कर रहा हूं, 500 questions और GS के कर रहा हूं, कौन रोकेगा आपको, मैं तो यह कहूंगा, इन सब को हटवा दो, आप सब को इतनी भी हैं, एक वेकेंसी हैं कर लो, एक यहां कर लो, आपकी है वेकेंसी है, क्यों आप इतने निगेटिव एक्सपेक्ट अपनाते ह जाएगी, लेकिन आप लोगों गंदर, निगेटिव चीज़े देखने का ज़्यादा शोक होता, पिछले वाले से तुलना कर रहा हूँ, आप जो 4900 थी, उससे तुलना नहीं कर रहा हैं, जो 400 आती थी, 800 आती थी, 900 आती थी, 1100 हैं, बहुत ज़्यादा वेकेंसी हैं, प्ल बढ़नी ही हैं, बढ़ सकती हैं, दोनों में फर्क हो जाएगा न, टेंटेटिव का मतब यह नहीं हैं कि बढ़नी ही हैं वेकेंसी, बढ़ सकती हैं, फर्क हो जाएगा दोनों बातों में, यानि कि एक चांस हैं कि बढ़ सकती हैं, क्यों बढ़ सकती हैं, क्यों सरी यह पहल पांच पांच मजदूर चाहिए पांच लोगों ने अभी कंफर्म नहीं किया वो कह रहा है जरा आप इनके मजदूर लगवा दो पहले इनके लिए नोटिफिकेशन निकाल दो आप पांच मजदूरों के लिए हम आपको बीच में बता देंगे पहला पेपर करवा लो आप उ हमने एक पोस्ट के लिए दस पास किये हुए हैं फिर आयागा फोन हाँ यार वो उस टाइम ने बता पाया था अब हमने कैलकूलेशन कर ली है पांच मजदूर और चाहिए हैं जुड़कई वेकेंसी आपके पास पहुच जाएगी सीधर शब्दों में समझा जैता हूँ य अपने लिए रिक्रूट्मेंट कराता है वो शुरू में ही सारी वेकेंसी नहीं बता पाता कुछ बोलते हैं बाद में बताएंगे अब हम क्यलकूलेशन कर लें कि कौंण से कौंण department में हमें क्या क्या चाहिए कितने सीगे वाले चाहिए कितने डी वाले चाहिए किस जगा पर posting होनी है तो उनकी inquiry उनकी जो अपनी evaluation होती है उसके बाद result आता हूं का तो बताते हैं कभी 500 रेड कर दो तब तो वेकेंसी बढ़ जाती है देखा होगा आपने कई बाद 2200 दिखाई पितालिस सो हो गई कम नहीं होती यह अच्छी बात है तो एक हौप हल्की सी रखें आप मैं तो कहूंगा मत रखो आप इस पर तैयारी कभी कम वेकेंसी है मतलब 11 से वेकेंसी आपको कम लग रही है तोटल देखो विदेश मंतरा ले वो मेरा है मालगों नहीं का चक्क नहीं पढ़ रहो 1114 वगरा के चक्कर में ठीक है न बस यह सोलीर स्टेट जी होती ही रूँ बता रहा हूँ आपको मैं बात करता मुझाती है बहतरीन तरीके से पढ़ाई करो मत देखो आप 1114 आप निकालो बस चार इन में की जरूरत नहीं है सब के लिए बराबरे बच्चो निकेटिव मार्किंग मीन्स पहले हुआ करती थी वन बाई फोर की इसका मतलब क्या हुआ आपने एक क्वेशन सही करा नंबर मिल गया दूसरा सही करा नंबर मिल गया तीसरा सही करा नंबर मिल गया चोथा सही करा नं लब ये है कि एक question गलत होने पर point two five जाते थे पहले सबके जाते थे किसी के ऐसाथ ऐसा तो जाते है कि सब मेरे number नहीं कटे negative marking के या मेरे number सब पूरा आगा है ऐसा नहीं हुआ हो कभी सबके ब्राबर कटे है अब ये एक one by four नहों करके यह होगा है one by three यानि कि अब जो आपका score बनेगा जो minus होंगे वो point three three लगबग होंगे point three three four इस ताइप से करके ठीक तो अब negative marking का वारे one by three के हो गई है क्या इससे कोई डरने की जरुवत है क्या डरने की जरुवत है इससे सोरी ने इससे डरने की जरुवत क्या है यह one by two करवाल हो आप merit नीच आएगी लेकिं merit आपकी नीचे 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 आएगी सब की नीचे आएगी merit के ओपर कई सारी चीज़े डिपेंड करती paper कैसा बना, normalization कैसा हुगा vacancy बढ़ी नी बढ़ी, short end का क्या इस्तार रखना चाहते हैं बहुत सारी चीज़े हैं बहुत सारे factor है इसके लिए फिलाल मैं इतना कहूंगा negative marking से कोई भी negativity अपने दिमाग में ना लाए बढ़ यतना समझ लें, पहले एक question गलत होने पर point two five जाते थे, कोई बात नी ना, सब के जाते थे आपके भी जाएंगे, आज भी point three, three के लगबख जाएंगे लेकिं सब के ही जाएंगे, please ऐसी जग़ दिमाग लगाया करो जहां दिमाग लगाने के जरूद, बता का दिमाग ये लगाओ कि डिएड़ सो के पार कैसे लेके जाओ अपना, दिमाग ये लगाओ कि रिजनिंग में 45 प्लस कैसे लेके जाओं, दिमाग ये लगाओ कि इंग्लिश में 90 प्लस कैसे करूं, दिमाग ये लगाओ कि जियेस में 30 प्लस कैसे लेके, यहां क्यों दिमाग लगा रहा हो, रिमाग लगाने का काम SSC का है वो कर लिए अपना काम लेकिन हाँ नजर रखो कितनी वेकेंसी आई है किसमें कितनी है विदेशमन्ट राली मेरा है वो उसमें कितनी है डिफेंस में कितनी है दिल्ली में रुकना है मुझे यू पेसी की तैरी करनी है कितनее मुझे मुझे मEA up에 number लाने पढ़ेंगे ऊसके दिल्ली में posting मिल जाए ताकि मैं आगे पढ़ाई कर Summer यह बात धियां लगाई द्यान लगाई नखने की बाते हैं कोई धियां लगाई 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 अगे चलते हैं और नमबर आजाएंगे, यह चाहरा हो आप मुझसे अफसोस की बात है कि आप अभी भी किसी टीचर से एक स्टेटजी की उम्मीद में हो, लेकिन चलो कुछ होते हैं बच्चे जो अपनी स्टेटजी बना करके और अपनी प्लानिंग को तैयार कर भी चुके होते हैं लेकिन चलो कोई बात नहीं, आप भोले भाले बच्चे हो हम आपको बच्चा नहीं करके स्टेटजी बता देते हैं आपको क्या है ताइम जितना बच्चा हुआ है हमारे पास में इसे देखो आप, यह मुझे लगता हो सकता हो पर नीचे हो गया हो लेकिन आप देख लेना इसे, ठीक है 1440 घंतों के हिसाब से तैयरी करो ना, क्यों कर रहा हो साट दिन के हिसाब से कम हैं वो इस पर ध्यान दो 1440 घंते में आप मान लीजे 440 घंते सो जाओगे जरूरी है वो, 1000 घंते में UPSC का एक्जाम निकल देगा बच्चा अगर तरीके से बेढ़ जाए तो इस पर कैसे बेढ़ोगे आप तरीके से कैसे अपने दिमाग को एकागर करके यहां लगाओगे अपनी वर्तमान इस्तिती को देखो और सुधारना चाहते हो, अगर चाहते हो कि आज जो पापा पैसे देने में ऐसमर्थ है मुझे, किसी टीचर से मुझे यह कहना पड़ता है कि सर्फ फीस में कंसेशन कर दे, मेरे बच्चों को ना कहना पड़े गलत बात नहीं है लेकिन ना कहना पड़े मेरे बच्चे को पूरी फीस दू जा करके टीचर किये किसी के सामने यह बात बोलनी ना पड़े मुझे हर टीचर एक जैसा नहीं होता है जो आज मैं अच्छी सुविधा है प्राप नहीं कर पा रहा है अपने बच्चों को करवा दू इससे बड़ा मोटिवेशन कुछ नहीं है आपके लिए साथ दिन में ऐसी तैयारी हो जाएगी कि अगर आज आपको लगता है कि मेरे दोसों में से 90 नमबर आएंगे ये मैं बोल रहा हूँ खुले तोर पे यूट्यूब पे हूँ लाइब बिल्कों एक डम गारंटी से बोल रहा हूँ ये साथ दिन 1440 घंटे नींद के निकाल करके 1000 घंटे अगर आप सही से लग जो 110 नमबर आएंगे आपके कहां से समझेंगे बने के चीज़े के आएंगे प्रिवयसर पढ़ो आप प्रिवयसर के questions देखो कैसा आ रहा है लास्त वाले जरूर देखो जो TCS करवा रहा है GS में किस तरीके की question आ रहा है reasoning में वो कहां काम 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 रहा है इंग्लिश में मैं भी आपके साथ लगा हूँ अपने अनुभव के साथ में मौक्तेस मत छोड़ो हमारे फिरी के हैं आपके लिए कोई फीज नहीं उसके लिए आप पढ़ो एंजोई करो मेरी बाते खतम हो गई हैं दो चीज़ों पर मैंने सबस्ब जादा ध्यान दिया वो यह कि वेकेंसी साब को क्या प्रोब्लम है ग्यारासो वेकेंसी चाहिए थी तुम्हें चाराजार आएंगे तो तुम्हें वेकेंसी चाहिए थी यह उनकी बाते हैं जिनमें काबिलियत कम है जिनमें खुद में छमता नहीं है बलकि चाहते हैं और लग जाओ अभी से, इस जादे नहीं बोल पांगा, तेंक यू, all the best, see you tomorrow